हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप INTRADAY ऑप्शंस ट्रेडिंग के लिए स्टॉक्स का सिलेक्शन कर सकते हैं। अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो स्टॉक का सिलेक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आपने गलत स्टॉक्स को SELECT कर लिया, चाहे आप कितना भी सटीक ट्रेडिंग STRATEGY क्यों ना अप्लाई कर लो, आपको प्रॉफिट निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। इसको आप इस तरीके समझ रहे हैं, आप इसको दूसरे तरीके समझ रहे हैं। आप कहीं जा रहे हैं, अब वहाँ पे जाने का जो रास्ता है, आप वो रास्ता छोड़ के गलत रास्ता पकड़ लिया। अब उस रास्ता पे चाहे आप कितना भी सेफली चलो, कितना भी बच बच के चलो या फिर कितना भी तेज चलो, क्या आप डेस्टिनेशन तक पहुँच सकते हैं? डेस्टिनेशन तक पहुंचना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पे अगर हम गलत स्टॉक का सिलेक्शन कर लेते हैं तो यहाँ से प्रॉफिट बनाना मुश्किल हो जाएगा। तो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप ऑप्शंस में INTRADAY ट्रेडिंग के लिए सही स्टॉक्स का सिलेक्शन करना है। और अगर आप सही स्टॉक्स का सिलेक्शन करना है तो आपको कुछ पॉइंट यहाँ पे आपको ध्यान रखना होगा। वो क्या-क्या पॉइंट है, चलिए उसके ऊपर बात करते हैं, फिर हम चार्ट पे चल के और डिटेल से इन सब कॉन्सेप्ट को समझेंगे। तो यहाँ पे अगर हम उन सब पॉइंट के ऊपर बात करें तो सबसे पहला पॉइंट क्या है कि सबसे पहला पॉइंट है कि आपको चार पांच स्टॉक्स पिक करना होगा जिसमें हमें लिक्विडिटी या फिर वॉलेटिलिटी देखने को मिले। और जनरली यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम निफ्टी 50 वाला स्टॉक्स पिक करते हैं जो कि आपका एफ एन ओ में अवेलेबल है, क्योंकि यहाँ पे हम ऑप्शंस की बात करें तो ऑब्वियसली बात है उस स्टॉक्स को पिक करेंगे जिसमें एफ एन ओ अवेलेबल हो। साथ ही साथ हम वैसा स्टॉक्स को पिक करना प्रेफर करेंगे जहाँ पे हमें लास्ट दो तीन दिनों से अच्छा ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है, तो वहाँ पे हमें आसानी से वॉलेटिलिटी और लिक्विडिटी मिल जाएगा। और यहाँ पे हम गवर्नमेंट कंपनी को थोड़ा सा अवॉइड करना प्रेफर करेंगे क्योंकि वहाँ पे हमें उस तरह का लिक्विडिटी और वॉलेटिलिटी नहीं मिल पाता है जैसा हमें ऑप्शंस में चाहिए होता है। तो सबसे पहले हमें चार पांच स्टॉक्स का सिलेक्शन करना है। सिलेक्शन करने के बाद दूसरा पॉइंट जो यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि यहाँ पे हमें उन सारे स्टॉक्स में सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करना है। आप सपोर्ट लेवल आइडेंटिफाई करोगे तो वहाँ पे आपको डिमांड आता हुआ दिख सकता है और रेजिस्टेंस लेवल आइडेंटिफाई करोगे तो वहाँ पे आपको सप्लाई आता हुआ दिख सकता है और उसके बेसिस पे अपना ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो जहाँ पे आपका डिमांड जोन जनरेट होगा, जहाँ पे सपोर्ट जनरेट होगा, वहाँ पे आपको हैवी बाइंग आता हुआ दिख सकता है, वो आपका बाइंग एरिया बन जाएगा। और जहाँ पे आपका सप्लाई आएगा, जहाँ पे आपका रेजिस्टेंस एरिया बनेगा, वहाँ पे आपको हैवी सेलिंग देखने को मिल सकता है, वो आपका हैवी सेलिंग एरिया बन जाएगा। तो इन सारे पॉइंट को ध्यान में रखते हुए हम INTRADAY के लिए स्टॉक का सिलेक्शन कर सकते हैं। तो चलिए चार्ट पे चल के इस कॉन्सेप्ट को और अच्छे तरीके से समझते हैं। चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका टीसीएस का डेली चार्ट है। अब यहाँ पे हम डेली चार्ट पे आए क्योंकि यहाँ पे हमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल को आइडेंटिफाई करना है और हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करने के लिए हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे आएंगे क्योंकि यहाँ पे हम INTRADAY ट्रेडिंग के ऊपर बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर हम टीसीएस के चार्ट को देखें तो एक यहाँ पे हमें सपोर्ट लेवल जनरेट होता हुआ दिख रहा है और वो कहाँ पे हमें जनरेट होता हुआ दिख रहा है, वो हमें जनरेट होता हुआ दिख रहा है 3000 के लेवल के करीब। आप देख सकते हैं कि 3000 के लेवल के आसपास यहाँ पे हमें एक ज़बरदस्त सपोर्ट एरिया जनरेट होता हुआ दिख रहा है। और अगर आप यहाँ पे 3000 के लेवल की बात कर लें तो देख सकते हैं कई बार कैंडल्स इसके नीचे आता हुआ यहाँ पे हमें दिखा है, लेकिन क्लोजिंग कभी भी हमें इसके नीचे नहीं मिला, चाहे हम इसे प्रीवियस बात कर ले या फिर रिसेंट टाइम्स की बात कर ले तो प्राइस आपका इसके ऊपर ही जाता हुआ दिखा, मतलब यहाँ पे अच्छा खासा हमें डिमांड देखने को मिलता है और ये हमारा बन जाता है डिमांड एरिया। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि 3000 के नीचे डिमांड एरिया, यानी यहाँ पे जो बायर्स हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव है, बायर्स का ये एरिया हम बोल सकते हैं। तो चलिए अब हम 5 मिनट के चार्ट पे चल के कैसे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करना इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे हम समझते हैं। तो यहाँ पे अब हम आ गए टीसीएस के 5 मिनट के चार्ट पे। अब यहाँ पे हमें जो ट्रेड लेना है वो 28 ऑफ सितंबर 2022 को यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट करेंगे और हमने ये सारा कुछ कैलकुलेशंस किया वो 27 ऑफ सितंबर को जो भी आपका प्राइस क्लोजिंग दिया उसके बाद ये सब हमने कैलकुलेशंस किया है। तो यहाँ पे 28 ऑफ सितंबर को जो पहला कैंडल आपका ओपन हुआ वो आपका 3000 के नीचे ही ओपन हुआ, यानी 3000 के नीचे आया, that means to ये कहाँ पे आया, ये बायर्स के एरिया में ओपन हुआ है प्राइस, जहाँ पे हमें अच्छा खासा डिमांड देखने को मिलता है बायर्स की तरफ से। लेकिन यहाँ पे हम कैंडल के स्ट्रेंथ को भी चेक करेंगे और एक और डाटा हम देखेंगे जो कि हमारे लिए बहुत ही क्रूशियल डेटा है। तो सबसे पहला यहाँ पे हमने देखा है कि इस कैंडल में हमें long tail at the top दिखा। जब भी long tail at the top हमें देखने को मिलता है, मैंने प्रीवियस कई वीडियो में बताया कि यहाँ पे क्या इंडिकेशन देता है कि जो बायर्स हैं वो थोड़े बहुत यहाँ पे कमजोर दिख रहे हैं और सेलर्स अपना प्रेजेंस यहाँ पे दिखा रहे हैं। तो जब बायर्स कमजोर है, चाहे कितना भी बायर्स एरिया में क्यों ना हो या डिमांड एरिया में क्यों ना हो, यहाँ पे हम बाइंग को थोड़ा सा अवॉइड करना प्रेफर करेंगे, तो अभी हम बाई नहीं करेंगे। उसके बाद आपका नेक्स्ट कैंडल भी यही हुआ, long tail at the top देखने को मिला। तो यहाँ पे हम एक और डेटा को देखना चाहेंगे और ये डेटा हम आगे ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप। अब ये डेटा हमें कहाँ से अवेलेबल होगा उसके ऊपर बात करेंगे और इस डेटा को आप कैसे यहाँ से खोज के निकाल सकते हो वो सब मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले आपको इस डेटा को समझना है। और यहाँ पे हम टीसीएस के सितंबर फ्यूचर वाले डेटा को देख रहे हैं। तो अगर हम 9:15 से 9:30 के बीच में देखें तो यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट में कैसा बिल्डअप हो रहा है वो हमें बता रहा है कि लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है, शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है, लॉन्ग अनवाइंडिंग, शॉर्ट कवरिंग, ये सारा कुछ आइडिया यहाँ से हमें मिल जाता है। और फ्रेश कितना ओपन इंटरेस्ट का एडिशन हो रहा है, कितने लोग मार्केट से निकल रहे हैं, वो सारा कुछ डेटा यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो अगर हम 9:15 से 9:30 की बात करें तो लॉन्ग बिल्डअप यहाँ पे भी होता हुआ दिखा है और बायर्स एरिया में भी है, फिर भी हमें कैंडल में स्ट्रेंथ नहीं दिखा है, तो हम उन सब के बावजूद भी ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे। अब यहाँ पे 9:30 के करीब भी यहाँ पे मुझे लॉन्ग बिल्डअप होता हुआ दिखा है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि 9:30 के करीब क्या कुछ हुआ है। तो यहाँ पे हम इसके 5 मिनट के चार्ट पे आना चाहेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, तब तक प्राइस आपका 3000 करीब भी आ गया, तो यहाँ पे हम 3000 के लेवल के ब्रेक होने का वेट भी करेंगे। तो यहाँ पे देखिए 3000 के लेवल को ब्रेक करके प्राइस आपका ऊपर निकल गया, तो हम इस लेवल के आसपास बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और ये लेवल आपका हो जाएगा 3005 के करीब, यानी 3005 के करीब यहाँ पे हम क्या लिए, एंट्री लिए बाई साइड की तरफ। अब यहाँ पे हमने कैंडल के स्ट्रेंथ को देखा है कि अच्छा खासा स्ट्रेंथ बायर्स में आ गया और एक क्रूशियल रेजिस्टेंस लेवल 3000 भी ब्रेक हो गया, इसके ऊपर निकल गया है और हमें यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप भी बनता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे हमने बाई पोजीशंस इनिशिएट कर लिया। एसएल की बात करें तो 3000 से थोड़ा सा नीचे 2998 के आसपास यहाँ पे अपना एसएल रख देंगे, जो कि हमारा होगा 7 पॉइंट के करीब। और यहाँ पे अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो जो हाईएस्ट पॉइंट है इसका वो हमारा टारगेट प्राइस हो जाएगा। हाईएस्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो ये लेवल जो हमारा बन रहा है वो आपका 3025 के करीब बन रहा है। तो यहाँ पे हमारा जो टारगेट प्राइस होगा वो होगा आपका 3025 के करीब, यानी यहाँ पे हमारा टारगेट जो बन रहा है 20 पॉइंट के करीब बन रहा है, यानी लगभग आपका एक परसेंट से स्लाइटली कम यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस बनता हुआ दिख रहा। और इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी ट्रेड ले सकते हैं, ऑप्शंस में भी लगभग आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा अगर इस टारगेट प्राइस को भी हिट करता है तो। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो बिल्डअप है उसमें क्या कुछ चेंजेस भी हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे हमने देखा है कि 945 के करीब ही लॉन्ग अनवाइंडिंग शुरू हो गए, यानी जिन लोगों ने लॉन्ग किया था वो मार्केट से निकलना स्टार्ट कर दिए। तो चार्ट पे देखते हैं कि क्या कुछ ऐसा हो रहा है जहाँ पे हमें कमजोरी देखने को मिले। तो देख सकते हैं ऐसा कुछ यहाँ पे हमें 945 के करीब देखने को नहीं मिल रहा है, कैंडल में स्ट्रेंथ दिख रहा है। तो यहाँ पे हम इस डेटा पे ज़्यादा भरोसा नहीं करेंगे, हम अपना बाइंग पोजीशंस को कंटिन्यू रखेंगे। उसके बाद हमें 10 एम के करीब भी लॉन्ग अनवाइंडिंग देखने को मिल रहा, तो हम वापस से 10 एम करीब चेक करेंगे क्या कुछ ऐसा कुछ हो रहा है। तो जब हम यहाँ पे 10 एम के आसपास चेक करें तो वैसा कुछ नहीं हो रहा, एक छोटा सा आपका रेड कैंडल बना जिसमें कोई स्ट्रेंथ नहीं है, उसके बाद वापस से आपका ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हो गया है। तो कहीं भी सेलर्स में स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिल रहा, तो यहाँ पे कहीं भी अपना जो बाइंग पोजीशन है उससे हम नहीं निकलेंगे, उसमें बने रहेंगे। अब यहाँ पे हम वापस से आ गए इस डेटा पे। अब यहाँ पे अगर आप गौर करेंगे 10:16 से लेकर 10:13 AM के बीच में यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप होता हुआ हमें क्लियर कट दिख रहा है, शॉर्ट बिल्डअप यहाँ पे देख सकते हैं। अब शॉर्ट बिल्डअप होना शुरू हो गया तो हम थोड़ा सा चार्ट पे चल के फिर से इसको देखेंगे क्या यहाँ पे कुछ ऐसा फॉर्मेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा। और ये आपका हो रहा है 10:16 के करीब।
तो यहाँ पे अगर हम देखें तो लगभग आपका इसके करीब है, देख सकते हैं यहाँ पे आपका प्राइस नीचे गिरना स्टार्ट हो गया और इन द मीन टाइम जो हमारा टारगेट प्राइस था 3025 उसको इसने हिट कर दिया और यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप भी बनना स्टार्ट हो गया। तो फॉर द सेफ्टी विजन यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे। तो इस तरीके से हमने क्या देखा, हमने सारा उस तीन पॉइंट को आइडेंटिफाई करते हुए देखा, हमने सपोर्ट एरिया फाइंड किया, उसके बाद यहाँ पे हमें डिमांड देखने को मिला और हमने उस स्टॉक को SELECT किया जहाँ पे हमें लिक्विडिटी और वॉलेटिलिटी देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे डिमांड एरिया में ही ओपन हुआ था, वहां से प्राइस ऊपर आया, हमने थोड़ा सा इंतजार किया, कुछ पॉइंट को लूज किया और हमारा यहाँ पे टारगेट प्राइस हिट होता हुआ दिख गया। तो यहाँ पे इसके आगे भी हम सेम तरीके से ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि ये जो डेटा है, ये डेटा आपको कहाँ पे मिल जाएगा। ये डेटा आपको मिलेगा धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में, फ्री में ये डेटा मिल जाएगा। अगर आप कहीं बाहर से ये डेटा लेते हैं तो इसके लिए आपको एक्स्ट्रा चार्जेस पे करना पड़ेगा और ईजिली ये अवेलेबल भी नहीं होता। लेकिन आप धन में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन करके ये डेटा फ्री में ले सकते हैं और धन में ट्रेडिंग और Demat account ओपन करने के चार्जेस भी नहीं है। आप फ्री में धन में ट्रेडिंग और Demat account ओपन करके इस क्रूशियल डेटा को एक्सेस करके इसके बेसिस पे आप ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। तो अगर आप धन में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन करना चाहते हैं तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप धन में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं और इस डेटा का आप एक्सेस करके ऑप्शंस में INTRADAY स्टॉक्स का सिलेक्शन करते हुए आप ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। अब बहुत सारे लोगों को ये भी दिक्कत होता है कि ये डेटा हम लाएंगे कहाँ से अगर हमने अकाउंट ओपन कर लिया तो। तो चलिए वो भी यहाँ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। तो यहाँ पे आपको फ्यूचर्स ऐड करना होगा या ऑप्शंस ऐड करना होगा। आपको ये डेटा स्पॉट में मिलेगा नहीं क्योंकि ये एफएनओ का डेटा है। तो यहाँ पे जैसे हमने रिलायंस के फ्यूचर्स को ऐड कर लिया तो इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको market real time traders, margin trades और 15 मिनट बिल्डअप दिखेगा। तो यहाँ पे आपको 15 मिनट बिल्डअप पे क्लिक करना है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये सारा डेटा आपके सामने अवेलेबल हो जाएगा और ये डेटा आपका लाइव मार्केट में अपडेट होता है। तो इसके बेसिस पे आप लाइव मार्केट में भी ट्रेडिंग डिसीजंस इनिशिएट कर सकते हैं और हम आगे कोशिश करेंगे कि इसके बेसिस पे हम लाइव मार्केट में भी वीडियो आपके लिए लाएंगे आने वाले टाइम में। तो इस तरीके से यहाँ पे हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमने क्या देखा कि यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप हो गया। अब यहाँ पे अगली बार 10:30 AM से फिर से यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप स्टार्ट हो गया। तो हम चार्ट पे देखते हैं कि क्या बायर्स में कुछ स्ट्रेंथ हमें दिख रहा है या फिर नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ जाते हैं और यहाँ पे हम देखते हैं 10:45 AM के करीब ये था आपका 10:30 AM से जनरेट हो गया। तो यहाँ पे हम 10:30 AM पे आना चाहेंगे। 10:30 AM पे आपका ग्रीन कैंडल है, लेकिन बायस में उतना ज़बरदस्त स्ट्रेंथ हमें देखने को नहीं मिल रहा। और यहाँ पे हम थोड़ा सा और इंतजार करना चाहेंगे, 15 मिनट रुक के देखेंगे कि वापस से अगर बिल्डअप दिख रहा है तो हम यहाँ पे बाई करना प्रेफर करेंगे। तो यहाँ पे चार्ट पे आ गए और वापस से लॉन्ग बिल्डअप हमें 10:45 के बाद भी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 10:45 का यहाँ पे हम वेट करेंगे, देखते हैं यहाँ पे क्या कुछ है।
अगर हम यहाँ 1045 का वेट करते हैं तो रेड कैंडल बनने के बावजूद भी प्राइस नीचे नहीं जा रहा, मतलब यहाँ पे हमें एक और आइडिया मिल गया कि ये काफ़ी हद तक आपका क्या बन रहा है, एक्युमुलेशन जोन यहाँ पे क्रिएट होता हुआ हमें दिख रहा है। इसके बाद प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जा सकता है। तो यहाँ पे हम छोटा सा हम रिस्क लेंगे, ये जो लोएस्ट पॉइंट है मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे लगभग हम जहाँ पे एग्जिट किए थे 3025 के करीब ही बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। टारगेट प्राइस आपका 3050 जो कि आपका एक साइकोलॉजिकल लेवल है, इस लेवल के लिए यहाँ पे हम जाएंगे। और स्टॉप लॉस की अगर हम बात करें तो स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा सा, स्टॉप लॉस की लेवल अगर हम बात करें तो यहाँ पे कहाँ पे जनरेट होता हुआ ये आपका 3016 के करीब या फिर 17 करीब जनरेट हो रहा है। तो यहाँ पे लगभग आपका 8 से 9 पॉइंट का एसएल है और लगभग 25 पॉइंट का टारगेट प्राइस। तो जो रिस्क रिवॉर्ड है वो भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में ही दिख रहा है। तो एट लास्ट हम रिस्क रिवॉर्ड चेक करेंगे, अगर ये हमारे फेवर में है तो ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं लेंगे। इस बात को भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। और यहाँ पे हमने ट्रेड इनिशिएट किया, फिर ऑल द वे प्राइस आपका 3050 के करीब गया। उससे पहले हम यहाँ पे भी देखना चाहेंगे कि यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप कंटिन्यू है, शॉर्ट बिल्डअप कहाँ पे देखने को मिला। शॉर्ट बिल्डअप जो आपको देखने को मिला, देख सकते हैं यहाँ पे 11:30 से शॉर्ट बिल्डअप शुरू हुआ है। जब तक लॉन्ग बिल्डअप है तब तक हमें मार्केट से एग्जिट नहीं करना है, मार्केट में हमें कंटिन्यू बने रहना, जो भी हमने ट्रेड लिया वहाँ पे हमें कंटिन्यू बने रहना है। तो यहाँ पे हम देखते हैं 11:30 के आसपास प्राइस आपका कहाँ पे मूव कर रहा है। तो देख सकते हैं 11:30 के आसपास अगर हम बात करें तो प्राइस आपका 3038 के करीब ही मूव कर रहा है, यानी 3040 करीब है। तो यहाँ पे हमें जो भी 15 पॉइंट करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है, लगभग आधा परसेंट करीब। तो यहीं पे हम क्या करेंगे, एग्जिट कर लेंगे क्योंकि हम ऑलरेडी प्रॉफिट में हैं और यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप स्टार्ट हो गया है। तो इस तरीके से हम ट्रेड करते हुए इंट्राडे ऑप्शंस में ट्रेड कर सकते हैं और प्रॉफिट बना सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप चाहो तो ऑप्शंस में क्या कर सकते हो, स्ट्राइक प्राइस का भी सिलेक्शन कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, 3000 के कॉल ऑप्शंस को बाइंग करना प्रेफर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर आप ट्रेड करो तो जो भी आपको स्ट्राइक प्राइस मिल जाएगा 3020 या फिर 3030, जो भी आपको सही मिलता है वो स्ट्राइक प्राइस का यहाँ पे आप कॉल ऑप्शंस दोबारा भी बाई करना प्रेफर कर सकते हैं। इस तरीके से आप ऑप्शंस में ट्रेड करके भी यहाँ पे आसानी से प्रॉफिट बनाया जा सकता है। सो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।